Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, kavita Ki Bunai में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए Desigener Border लेकर आई हूँ। तो ये Desigener Border आप लोग ऑल प्रोजेक्ट पर लगा सकते हैं। तो जैसे ये बॉर्डर भी बना सकते हैं आप, फिर बुनती के तरह भी ये डिज़ाइन जैसे पूरे स्वेटर पे, फुल स्वेटर पे लगा सकते हैं, ठीक है। या फिर आप ये बॉर्डर भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे आप थंबनेल में देख रहे हो तो वही सेम हमारा बॉर्डर बन के आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो डिज़ाइन शुरू करने से पहले अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली डिज़ाइन की नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच जाए। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी साइड से, तो ये बॉर्डर है, ठीक है। तो बॉर्डर बनाने के लिए, ठीक है, अगर आप बॉर्डर बनाना चाहे बॉर्डर भी बना सकते हैं, जैसे आप पूरे मतलब स्वेटर में लगाना चाहे तो भी लगा सकते हैं। तो इस डिज़ाइन को आप ब्लैंकेट पर भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सीधे साइड से पूरे फंदे यहाँ पर सीधे सीधे बनाकर कंप्लीट करेंगे। पहली सिलाई सीधे तरफ से इस तरह से, आपके पास जितने भी फंदे हो पूरे फंदे सीधे सीधे बनाकर कंप्लीट करेंगे। ये हमारी पहली सिलाई हो गई कंप्लीट सीधे साइड से। दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से, यहाँ पर भी हम पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। उल्टे तरफ से दूसरी सिलाई है, तो आपके पास जितने भी फंदे हों पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। ये हमारी दूसरी सिलाई हो गई कंप्लीट उल्टे तरफ से। तो तीसरी सिलाई सीधी तरफ से। अब यहाँ पर डिज़ाइन शुरू होना है, तो दो दो फंदों के मल्टीपल में आपने फंदे लगाने हैं, दो फंदे दो फंदे, ठीक है। तो मैं ये कंफ्यूज हो रही होती कि कितने मल्टीपल में आपने फंदे लगाने हैं, तो मैं बता दूं आपको दो दो फंदों के मल्टीपल में आपने फंदे लगाने हैं। तो चलिए पहला फंदा एस स्टिच हमने उतार दिया। अब ये जो दो फंदे हैं, दो फंदों को हमने ऐसा नहीं बनाना है, इस तरह से इधर से बीच से सिलाई लगाएंगे, इस तरह से बीच से सिलाई लगाकर इस तरह से बनाएंगे। दो फंदों का एक पूरी सिलाई में इस तरह से दो फंदे का एक करते हुए जाएंगे, इस तरह से सीधी साइड से तीसरी सिलाई में, ठीक है। इस तरह से दो दो फंदों का, दोनों फंदों को इस तरह से बीच से लगाएंगे सिलाई, फिर इस तरह से दो फंदों का एक करते हुए जाएंगे।
तो इस तरह से पूरे फंदे दो का एक करते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए आपको सिर्फ इस तरह से बीच से लगाना है, इधर से सिलाई को। ये देखिए इस तरह से बीच से सिलाई लगा दिया, दो फंदे का एक किया, बीच से सिलाई लगाया, दो फंदे का एक किया, बीच से सिलाई लगाया, दो फंदे का एक किया। तो इस तरह से तीसरी सिलाई सीधी तरफ से आपके पास जितने भी फंदे हो इसी तरह से दो का एक करते हुए कंप्लीट करेंगे इस तरह से तीसरी सिलाई सीधी साइड से। तो ये हमारे फंदे कंप्लीट हो गए इस तरह से। लास्ट में एस स्टिच एक सीधा, ये देखिए सीधे तरफ से तीसरी सिलाई इस तरह से कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टे तरफ से, ध्यान से देखिए ये फोर्थ रो है हमारी रॉन्ग साइड। पहला फंदा उतार दिया, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ पर हमने क्या करना है, ये जो जाली जैसा फंदा दिख रहा है आपको, इसको पहले नहीं बनाएंगे, ये शुरू का फंदा इसको बनाना है। ये देखिए पहला फंदा बना दिया, ये देखिए ये जाली सा फंदा नजर आ रहा है, इसको हमने बनाना है इस तरह से, यानी कि रॉन्ग साइड है, पूरे फंदे हमारे यहाँ पर सीधे बुनाई होंगे चौथी सिलाई में। जैसे इस फंदे को बना दिया, फंदा बनाने के बाद ये जाली की तरह एक आपको फंदा नजर आएगा, इसको बस आपको इसको आपने बनाते हुए जाना है, उठाते हुए बनाते हुए जाना है पूरे फंदे बाहर की तरफ। डिज़ाइन की ये चौथी सिलाई है रॉन्ग साइड उल्टे तरफ से, पर बुनाई करने है हमें सीधे सीधे इस तरह से। ये देखिए ये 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 जो जाली है इसको बना दिया, ये जाली आपको इजीली पता चल जाएगा, ये जाली वाला फंदा को बनाना है उठाकर इस तरह से, फिर फंदे की बुनाई करना है। फिर ये देखिए जाली वाले फंदे को बनाना है उठाकर, फिर एक फंदे को बनाना है। तो इस तरह से डिज़ाइन की चौथी सिलाई कंप्लीट करेंगे उल्टे तरफ से सीधी सीधी बुनाई करके। तो ये हमारी डिज़ाइन की हो गई चौथी सिलाई उल्टे तरफ से सीधे सीधे फंदे बनाकर कंप्लीट किया। ठीक है, ये देखिए हमारा डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरह से आएगा। तो फिर से यहाँ पर सीधे तरफ से है हम, तो यहाँ पर पूरे फंदे सीधे सीधे बनाकर कंप्लीट करेंगे इस तरह से।
फिर से हमारा डिज़ाइन रिपीट हो रहा है, डिज़ाइन हमारा सेम वही है। फिर से ये पहली सिलाई है डिज़ाइन की, पूरे फंदे सीधे सीधे बनाकर कंप्लीट करेंगे। सीधे तरफ से आपके पास जितने भी फंदे हो सीधे सीधे बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारी फिर से पहली सिलाई कंप्लीट हो गई। फिर से रिपीट करा रही हूँ मैं आपको। फिर से डिज़ाइन की चलते हैं दूसरी सिलाई। तो यहाँ पर आपको पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करने हैं। इस तरह से आपके पास जितने भी फंदे हो पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट हो गई। फिर से तीसरी सिलाई सीधी तरफ से। अब यहाँ पर देखिए फिर से सेम वही करना है हमें। तो आपको याद होगा हमने क्या किया था तीसरी सिलाई में, ये देखिए शुरू का पहला फंदा उतार दिया, उसके बाद यहाँ से दो फंदों का इस तरह से बीच से ये इस तरह से लगाते हुए दो दो फंदों का एक करते हुए गए इस तरह से। तीसरी सिलाई सीधी साइड में, ये देखिए पहली दूसरी सिलाई आपको सिंपल बुनाई करनी है, तीसरी सिलाई में आपको डिज़ाइन डालना है, चौथी सिलाई में उल्टे तरफ से पूरे फंदों को सीधा सीधा बनाते हुए जो एक फंदा बीच से हम जाली वाला उठाते हुए उसको कंप्लीट करना है इस तरह से। ये तीसरी सिलाई में हमारा सीधी साइड से डिज़ाइन डल रहा है। हर दो फंदों को इस तरह से बीच से दो का एक करते हुए कंप्लीट करना है इस तरह से। तो ये हो गई फिर से डिज़ाइन की हमारी तीसरी सिलाई सीधी तरफ से कंप्लीट। ये देखिए हमारा डिज़ाइन का प्यारा सा लुक कुछ इस तरह से खिलने लगा है। तो चलते हैं उल्टे तरफ से। अब यहाँ पर देखिए पहला फंदा उतारा, अब फिर से हमने धागा को बाहर करके शुरू का ये जाली को उठाते हुए जाना है, ठीक है। पहले में हमने नहीं उठाया तो उसके बाद आपने लगातार उठाते हुए जाना है, तो शुरू से ही आपने उठाते हुए जाना है, ठीक है। तो ये सबसे पहले तो आप फंदों का ध्यान रखिए, फंदे आपके कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से जैसे पहला फंदा एस स्टिच हमने उतारा, धागा बाहर की तरफ किया, फिर यहाँ पर शुरू में ये जाली को हमने उतार कर एक फंदा बनाया, दूसरा फंदा बनाया, तीसरा ये हमारा, ये देखिए ये जाली वाला फंदा इजीली पता चल रहा है।
बना दिया इस तरह से। ये देखिए ये फंदा इजीली पता चल रहा है, जाली वाला फंदा। इसको इस तरह से बनाते हुए जाएंगे। चौथी सिलाई में हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। सीधे सीधे बनाते हुए, रॉन्ग साइड है पर पूरे फंदे हमने सीधे सीधे बनाने हैं इस तरह से। तो ये हमारे डिज़ाइन की चौथी सिलाई हो गई कंप्लीट। उल्टे तरफ से पूरे फंदे सीधे सीधे बनाया और जाली वाले फंदे को उठाते हुए हमने बना दिया। बैक साइड से लुक कुछ इस तरह से आएगा, राइट साइड से हमारा डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरह से आएगा। अब इसके बाद फिर से क्या करना है, सेम वही दो सिलाई सिंपल बुनाई करनी है। तो तीसरी सिलाई में डिज़ाइन डालना है, चौथी सिलाई में आपको दो, जैसे दो दो फंदों का हम तीसरी सिलाई में एक करते हुए गए, चौथी सिलाई में बीच से एक फंदा उठाते हुए और एक फंदा को जो आपका है उसको सीधा सीधा बनाकर चौथी सिलाई में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो डिज़ाइन से पहले दो सिलाई आपका सिंपल बुनाई बनना ही बनना है। तो इस तरह से ये फिर से ये पहली सिलाई है डिज़ाइन की, जैसे हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई उसके बाद ये दो सिलाई आपको बनाना ही बनाना है। तो ये देखिए हमारा डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरह से आएगा। ये देखिए बहुत ही प्यारा और यूनिक सा ये हमारा डिज़ाइन है, तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आप लोगों को मेरी डिज़ाइन वाली वीडियो अच्छी लगती है, समझ आती है, तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो ठीक है दोस्तों, बाय, thank you.